Hello everyone and welcome to Only IAS. स्वागत है आपका 17 अप्रैल 2021 की Prelim Booster News Discussion में। आज का पहला इंपॉर्टेंट आर्टिकल बात करता है ITCN programme के बारे में। जब भी हम अपने आसपास देखते हैं कि हम किसी शहर का निर्माण करते हैं या कोई काम होता है तो वहाँ फोकस किसके ऊपर होता है, क्या लगता है आपको? वहाँ फोकस होता है जो यूथ है, जो वर्किंग एज पॉपुलेशन है उसके ऊपर। हम अक्सर किसे नेग्लेक्ट करते हैं? बच्चों को। तो ये एक ऐसा प्रोग्राम चलाया गया है जिसके थ्रू जो ऑफिशियल्स हैं या फिर जो प्रोफेशनल्स हैं, जो कंस्ट्रक्ट करते हैं कुछ या हमारी सिटीज़ को डिज़ाइन करते हैं, उनके अंदर काम करते हैं, वो कैसे यंग बच्चे जो हैं, जो फैमिलीज़ हैं, जो इन्फेंट्स हैं, उन सब के फ्रेंडली इकोसिस्टम को कैसे क्रिएट करें, कैसे एक ऐसा सेटअप बनाया जाए जहाँ कि जो इन्फेंट्स हैं, टॉडलर्स हैं, छोटे बच्चे हैं, या उनके फ्रेंडली नेबरहुड्स क्रिएट किए जाए। जैसे अगर आपने कुछ ऐसा कंस्ट्रक्शन किया है जहाँ पे सिर्फ सीढ़ियाँ ही सीढ़ियाँ हैं या आप इन चीज़ों का ख्याल नहीं रखें, कोई बच्चा वहाँ आ रहा है तो वो गिर के इंजर्ड हो सकता है, तो उन सभी चीज़ों को ध्यान रखने के लिए एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया है which is infant toddler and care giver friendly neighbourhoods. ये एक ट्रेनिंग और कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम है, लॉन्च किया गया है National Institute of Urban Affairs के द्वारा और ये पार्टनरशिप में है बर्नार्ड वैन लीर फाउंडेशन के साथ। मेकर पॉइंट ये है कि है क्या ये प्रोग्राम। तो ये प्रोग्राम वही है कि जो छोटे बच्चे उनके फ्रेंडली नेबरहुड्स को कैसे डिज़ाइन किया जाए, कैसे बनाया जाए। तो ये प्रोग्राम करेगा क्या, जो यंग प्रोफेशनल्स हैं, जो कि let's say officials हैं, जो कि काम करते हैं इस क्षेत्र में, उनको ट्रेन करेगा। ट्रेनिंग की जाएगी एक पूरी स्ट्रक्चर के थ्रू, जो अलग अलग मॉड्यूल होंगे जिन जिनका एक पूरा प्लेटफॉर्म बनाया गया है, जो जिस प्लेटफॉर्म का नाम है नेशनल अर्बन लर्निंग प्लेटफॉर्म। इस प्लेटफॉर्म के थ्रू उनको ट्रेन किया जाएगा। तो हमारे काम की चीज़ें कि ITCN programme क्या है, किसने लॉन्च किया, National Institute of Urban Affairs, किसके साथ पार्टनरशिप में है, तो बर्नार्ड वैन लीर फाउंडेशन। और इसके फीचर्स क्या हैं, फीचर्स में ये जिस प्लेटफॉर्म पे होगा उसका नाम क्या है, वो है national urban learning platform, right. और जब हमने इतना ही पढ़ा ही है, जब हमने पढ़ा जो लॉन्च कर रहा है इसको उसका नाम है National Institute of Urban Affairs, तो वो किस मिनिस्ट्री के अंदर आता होगा, जो हमें ऑब्वियसली पता होना चाहिए। तो ये थोड़ा ईजी है बताना, अगर आपने पढ़ा है तो पता ही होगा आपको, ये आता है Ministry of Housing and Urban Affairs के अंदर में, क्योंकि काम तो ये हो रहा है कि अर्बन सिटीज़ में या जो जो नेबरहुड्स बनाए जा रहे हैं उनको इस तरह से ऑफिशियल्स और प्रोफेशनल को ट्रेन किया जाए कि वो इन्फेंट टॉडलर फ्रेंडली हो, राइट। तो इसके अंदर उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग की जाएगी, उनको ट्रेन किया जाएगा, पूरा मॉड्यूल स्ट्रक्चर बनाया जाएगा। तो National Institute of Urban Affair establish होता 1976 में, किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है हम पहले ही बात कर चुके हैं। क्या करता है, तो इसका काम है रिसर्च और प्रैक्टिस इश्यूज को, जो अर्बनाइजेशन के क्षेत्र में जो भी रिसर्च होता है, मान लीजिए गवर्नमेंट प्लान बना रही है, स्कीम्स बना रही है, उससे पहले कुछ रिसर्च किया जाता है, क्या इस शहर के लिए अच्छा होगा, क्या बुरा होगा, क्या स्ट्रक्चर बनाया जा सकता है भविष्य को ध्यान में रखते हुए। तो ये सजेस्ट करती है कैसे जो हमारा रिसर्च आ रहा है और जो हमारी अभी पॉलिसी लेवल पे काम चल रहा है उनमें कैसे समन्वय बैठाया जाए।
तो जो research, knowledge management, policy advocacy की जो पॉलिसी बन रही है उसमें सजेशन देना, कैपेसिटी, कैपेसिटी बिल्डिंग कैसे की जाए पॉलिसी मेकर्स की या फिर ऑफिशियल्स की, कौन-कौन से अर्बन चैलेंजेस, कौन-कौन सी आगे समस्याएं आ सकती हैं, उन सभी को ध्यान में रखते हुए ये एक, एक इकोसिस्टम बनाने का प्रयास करता है कि जो अर्बन India को और ज़्यादा बेहतर बना सके। तो ये हो गया national institute of urban affairs. और जिस प्लेटफॉर्म की हमने बात की थी जिसके ऊपर हमारा ये I T C N programme चलेगा वो है नेशनल अर्बन लर्निंग प्लेटफॉर्म, जो कि again national institute of urban affairs का ही पार्ट है। ये करता क्या है, इसका काम भी यही है कि जो हमारे अर्बन ऑफिशियल्स हैं, जो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं, जो कि, अ, जो नेता हैं, जो इलेक्ट होके आते हैं, सिविल Society के मेंबर्स हैं या एनजीओ हैं या जो भी पूरे इकोसिस्टम में जो भी लोग होते हैं, इन सबको एम्पावर किया जाए, उनको बताया जाए कि कैसे हम एक सस्टेनेबल और रिजिलियंट शहर बना सकते हैं, कैसे हम सिटीज़ डेवलप कर सकते हैं जो सबका ख्याल रखे। तो इसके लिए उनको एम्पावर करना, उनको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना, जानकारी देना, ये इसका काम है, which is national urban learning platform. नाम से क्लियर है, उन सबको जानकारी मिलेगी हर एक चीज़ की यहाँ से। तो आपने सीखा what is N U L P यानी national urban learning platform, what is national institute of urban affairs और किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है, और I T C N programme क्या है। आगे बढ़ते हैं, अगला आर्टिकल बात करता है state of world population report 2021 की, जो कि यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड का एक फ्लैगशिप रिपोर्ट है, जिसका इस बार का टाइटल है my body is my own, यानी मेरा शरीर मेरा खुद का है। तो यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड की स्कीम है ये, सॉरी ये रिपोर्ट है। ये रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है? जब भी आप यूपीएससी में क्वेश्चन ऐसे आते हैं कि state of world population report कौन पब्लिश करता है, तो हमें नाम हमने मेंशन कर ही दिया, यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड। ये असल में रिपोर्ट का काम क्या है, तो ये फोकस कर रही है कि कैसे जो शारीरिक ऑटोनॉमी है, यानी कोई महिला या कोई पुरुष जो उसका शरीर है उस पर उसका कितना हक बनना है, वो कितने फैसले खुद से ले पा रहा है उसके ऊपर, क्या उसके परिवार वाले उसके ऊपर फैसले ले रहे हैं या समाज उसके लिए फैसले ले रहा है। तो ये ऑटोनॉमी डिफाइन होती है कितनी शक्ति या एजेंसी एक व्यक्ति को है अपने शरीर को लेकर शारीरिक फैसले लेने के मुकाबले में, बिना किसी डर या बिना किसी भय के जो उसको बाहरी हिंसा का हो सकता है। अगर कोई महिला है तो उसको अगर शादी हो गई तो उसे पति का भय हो सकता है, कोई पुरुष है तो उसको समाज का भय हो सकता है। इन सभी चीज़ों को मिला के बात की गई है। तो इसमें एग्जाम्पल्स क्या-क्या होते हैं, जैसे चाइल्ड मैरिज हो गई, फीमेल म्यूटेल, अ, जेनिटल म्यूटिलेशन हो गया, या फिर, अ, कॉन्ट्रासेप्टिव चॉइसेस की बात आती है उसमें, और अनवांटेड सेक्स या फिर रिप्रोडक्टिव चॉइसेस के बारे में बात आती है, सेक्सुअल ओरिएंटेशन, जेंडर आइडेंटिटी। तो इन सभी चीज़ों को लेकर जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो इसके अंदर आते हैं। क्या कोई व्यक्ति, कितने प्रतिशत व्यक्ति या कितने समाज का तबका अपने आप को इंडिविजुअली जो वो चाहता है उस तरह से एक्सप्रेस कर साथ, कर पाता है और अपनी बॉडी को पे, को ओन कर पाता है, राइट। तो इस रिपोर्ट ने जो हाईलाइट्स है वो देख लेते हैं कि ऑलमोस्ट आधी जो औरतें हैं 57 developing countries में, उनके पास राइट्स नहीं है अपने शरीर को लेकर फैसले लेने की, यानी चाहे वो कॉन्ट्रासेप्शन की बात हो यानी गर्भ निरोध, या फिर इलाज के लिए कहीं जाना हो, या फिर उनकी सेक्सुअलिटी की बात होती है, तो वो डिसाइड वो नहीं करती, उनके पास वो राइट नहीं है, वो अधिकार नहीं है। और जिन कंट्रीज़ में डेटा अवेलेबल है वहाँ केवल 55% वुमेन एम्पावर्ड है किस चीज़ को लेके कि वो अपने हेल्थ केयर, कॉन्ट्रासेप्शन, इन सबको लेके येस और नो कह सके, सेक्स को लेके हाँ या ना कहना, ये सब क्या अधिकार उनके पास नहीं है। तो इसी में जो India के लिए रिपोर्ट आई है वो ये है कि जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे था दो नंबर चार दो दो हज़ार पाँच पंद्रह सोलह में किया गया था, उसमें भी बताया गया था केवल बारह प्रतिशत जो शादीशुदा महिलाएं हैं केवल वही अपने हेल्थ केयर को लेकर इंडिपेंडेंट डिसीजन ले पाती हैं। फैमिली या उनके पति या उनके हस्बैंड्स वही डिसाइड करते हैं कि क्या हेल्थ केयर उनको मिलेगा, किस तरह की वो फैसले ले सकती हैं। तेईस परसेंट महिलाएं हैं जिनमें कि केवल उनका जो स्पाउस है यानी जो उनके हस्बैंड है वही डिसाइड करते हैं कि भाई क्या हेल्थ केयर के डिसीजंस होंगे इनके बारे में। तो ये सारी जो चीज़ें हैं हमें कहाँ काम आ सकते हैं। अक्सर में मेंस में बहुत इंपॉर्टेंट है टॉपिक, Society में आप इसको बहुत अच्छा यूज़ कर सकते हैं, वुमेन रिलेटेड टॉपिक है। तो आप जो कंटेंट कह रहे हैं कि महिलाओं को अधिकार नहीं है, तो उसके लिए आप कोट कर सकते हैं कि फंड की रिपोर्ट है, national family health health care survey का ये डेटा है, तो ये डेटा वहाँ यूज़ होता है। और प्रीलिम्स में भी अक्सर काम आ सकता है कि अगर कोई ऐसा डेटा ओरिएंटेड क्वेश्चन आए तो। जब हमने देखी इस हाईलाइट की कुछ रिपोर्ट, रिपोर्ट का नाम, रिपोर्ट का क्या इस बार एम था, पर जो हमने देखा इसको पब्लिश करने वाली बॉडी उसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं, जो कि यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड है। ये असल में जनरल असेंबली की एक सब्सिडरी बॉडी है। इकोसॉक ने इसको स्टैब्लिश किया था। इकोसॉक मतलब United Nations Economic and Social Council, काफ़ी सारे प्रोग्राम चलाती है और एज ए ट्रस्ट फंड इसकी शुरुआत हुई थी और बाद में इसका नाम बदल के यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड बनाया गया। पहले इसका नाम यूएनएफपीए था। तो उतना हमें जानना नहीं है इसके इतिहास के बारे में, आपको बस बॉडी का पता होना चाहिए कौन सी है, यूएन के अंदर है, थोड़ी सी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो इसका क्या काम है, इसका काम है कि भाई जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है हेल्थ को लेके, एजुकेशन को लेके, यानी थ्री, फोर और फाइव में जो भी गोल्स हैं उनके ऊपर काम करना। यानी तीन, एस डी जी थ्री क्या है, हेल्थ है, एस डी जी फोर एजुकेशन है और फाइव जेंडर इक्वालिटी। तो ये जितने भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हैं इसको ज़रूर याद रखिए आप, और उससे आप एक कोरिलेशन बना पाएंगे। और जो अभी इसका फंड है वो यूएन बजट के द्वारा सपोर्ट नहीं किया जाता, इसको वॉलंटरी डिस्ट्रीब्यूशन मिलती है कहाँ कहाँ से, जो गवर्नमेंट्स होती हैं या एनजीओज हैं, प्राइवेट सेक्टर्स हैं, इनका भी हेडक्वार्टर्स कहाँ है, तो न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट्स में। तो हमने इसके बारे में बात कर ली। आगे इंपॉर्टेंट आर्टिकल बात करता है तंजानिया के बारे में। हाल ही में आ, मार्च में इनके जो प्रेसिडेंट हैं जॉन मगुफुली, उनकी मौत हो गई, जो कि कोविड नाइन्टीन स्केप्टिक थे। मतलब इनका कहना था कुछ नहीं होता, ये सब भ्रम है। ये एक अथॉरिटेरियन लीडर थे, मतलब एक तरह से तानाशाह थे, उनकी मृत्यु हो गई। तो इसलिए न्यूज़ में रहा तो देख लेते हैं तंजानिया के बारे में। तंजानिया कहाँ सिचुएटेड है, तो ईस्ट अफ्रीका में है। और ख़ास बात यह कि इसके आसपास बहुत सारी लेक्स हैं, राइट। आपको विक्टोरिया लेक का आपने नाम सुना होगा, और इसके अलावा जो कई तरह की लेक्स हैं जो भी हम देखेंगे, यहाँ आप नक्शे से देख ही सकते हैं। इसके आसपास की कंट्री कौन सी है, कौन सी लोकेशन है, किस ओशन के पास है, ये इंडियन ओशन के पास है या अटलांटिक ओशन के पास है। तो ये चीज़ें क्लियर होनी चाहिए आपको, कौन इसकी, अगर इसके आसपास कोई लैंड लॉक कंट्री होगी तो वो भी आपको पता होना चाहिए। तो अपने एटलस पे इसका यूज़ ज़रूर करें आप। तो तंजानिया के पास इंडियन ओशन आपको दिख रहा है। तो इसके बॉर्डर्स कहाँ कहाँ लगते हैं, Kenya, Uganda, right, Zambia, Mozambique, Rwanda, Malawi, ये सारे इसके नेबरिंग कंट्रीज़ हैं। बुरुंडी, फिर ये सारे इसके नेबरिंग कंट्रीज़ आएंगे, रवांडा, बुरुंडी, ये सारे इसके नेबरिंग कंट्रीज़ हैं। उतना नेबरिंग कंट्रीज़ के बारे में हमने जानना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए बता रहा हूँ कि आपको लोकेशन वाइज याद रहे कहाँ पर है वो। जो रिवर्स इसके पास, हाँ, माउंट किलिमंजारो इसके पास इस इसी देश में है जो सबसे बड़ा अफ्रीकन माउंटेन है किलिमंजारो। और इसके अलावा ये इंपॉर्टेंट है कि यहाँ जो लेक्स हैं, राइट, कौन कौन सी बड़ी लेक्स हैं, तो जैसे लेक विक्टोरिया हो गई, लेक तंकानिया हो गई, लेक न्यासा हो गई, तो ये सारी इस रीजन में आती है। ज़ांज़ीबार का रीजन यहाँ पड़ता है, इंडियन हिस्ट्री में काफ़ी जिक्र आता है इसका, और इसकी कैपिटल का नाम है डोडोमा। तो ये इंपॉर्टेंट इसलिए कि अगर आपको तंजानिया या मोजाम्बिक का नाम आए कि कहाँ पर वो लोकेटेड है, किस रीजन में, मेडागास्कर कहाँ है, तो वो आप लोकेशन वाइज एक at the back of mind आपको याद रहे, अच्छा माउंटेन्स की बात हो रही है, किलिमंजारो की बात हो रही है, तो वो कहाँ पर है, किस किस देश में है, राइट। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नेशनल स्टार्टअप एडवाइजरी काउंसिल की, जिसकी पहली मीटिंग हाल में की गई। ये असल में जो DPIIT है, यानी department for promotion of industry and internal trade के द्वारा बनाया गया था। इसका काम है गवर्नमेंट को असल में एडवाइस करना कि किस तरह हम और इनोवेटिव और स्टार्टअप इकोसिस्टम को बढ़ा सकते हैं, यानी जो हमें ग्रोथ करनी है उसमें कैसे हम और ऐसा सिस्टम बना सकें कि स्टार्टअप ग्रो करें ताकि लोगों को ज़्यादा रोज़गार मिले, एंटरप्रेन्योरशिप बढ़े। और इसका जो सजेस्ट ये काम है इसका करना है कैसे इनोवेशन सिटीजन और लोगों में बढ़ाया जाए, यानी आम स्टूडेंट्स कैसे इसको लेके और ज़्यादा इनोवेशन को लेके और ज़्यादा एम्पावर्ड हो सके, कैसे जो सिटीजन्स हैं उनको पता लग सके कैसे इनोवेट करना है। तो ये हर एक सेक्टर में काम करती है, अर्बन हो, सेमी अर्बन हो, रूरल एरियाज़ में। और इसका काम क्या होता है, इंक्यूबेशन प्रोवाइड करना, रिसर्च में सपोर्ट देना, क्योंकि नॉर्मली क्या होता है हमारे हमारे देश में इंक्यूबेटर्स नहीं है जहाँ लोग आके कार्य कर सके, कुछ अगर इनोवेटिव प्रोडक्ट है तो उसको स्केल अप कैसे किया जाए उसके बारे में जानकारी नहीं होती। तो ये NSAC जो है, नेशनल स्टार्टअप एडवाइजरी काउंसिल, इसका काम ही यही है। तो इसके कौन इसको चेयर करता है, तो चेयर करते हैं इसको ministry of commerce and industry. Council में नॉन ऑफिशियल मेंबर्स होते हैं जो कि नॉमिनेट किए जाते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, और इसके जो नॉमिनी होते हैं वो मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट एक्सेट्रा से आते हैं, और जो भी नॉमिनीज होंगे वो जॉइंट सेक्रेटरी से कम लेवल के नहीं हो सकते, वो वही होते हैं इसके अंदर। और ये इसका बेसिक स्ट्रक्चर है। तो देखिए जब स्टार्टअप एडवाइजरी काउंसिल की बात आ रही है तो क्योंकि स्टार्टअप इंडिया मिशन जब आप जब आप रिवाइज करते हैं तो उसके साथ जो बॉडीज़ हैं इंपॉर्टेंट वो आपको साथ में रिवाइज कर लेनी चाहिए। पहले जो काउंसिल बना था उसकी क्या रिकमेंडेशंस आई, अभी कोई बड़ी रिकमेंडेशंस में आई नहीं है, पर हमें स्ट्रक्चर थोड़ा पता होना चाहिए। इसी तरह एक और इंपॉर्टेंट न्यूज़ है eat smart cities challenge and transport for all challenge. नाम से क्लियर है, ministry of housing and urban affairs का अगेन ये एक चैलेंज है जिन्होंने लॉन्च किया, ईट स्मार्ट और ट्रांसपोर्ट फॉर ऑल। तो इसमें क्या कहानी है, इसमें कोशिश की गई है कि कैसे अलग अलग शहरों में जो जो उनके मेजर्स हैं कि भाई कैसे वो जो सही तरह के भोजन को या सही तरह के खान पान की जो तौर तरीके हैं जो उसमें लेके सेफ्टी मेजर्स है उसको बढ़ावा देते हैं। किस तरह किसी राज्य ने अपने एक स्पेशल किसी फूड को, जैसे मान लीजिए हैदराबादी बिरयानी की बात हो गई तो हैदराबाद क्या क्या सिस्टम फॉलो करता है उसकी क्वालिटी बनाए रखने के लिए, उस तरह से क्या उससे दिल्ली सीख सकते हैं, क्या मुंबई में कॉन्सेप्ट्स हैं। तो जो स्मार्ट सिटीज़ हम डेवलप करने की बात हो रही है वहाँ बिना स्मार्ट फूड यानी स्मार्ट ईटिंग के, बिना उस हैबिट्स के लोगों के हेल्थ केयर डेवलप नहीं हो सकती। तो ये चैलेंज खुला है सभी स्मार्ट सिटीज़ कैपिटल सिटीज़ के लिए जिनकी पॉपुलेशन पाँच लाख से ज़्यादा है। इसका काम क्या है कि स्मार्ट सिटीज़ को मोटिवेट करने के लिए कि भाई कैसे एक हेल्दी, सेफ और सस्टेनेबल फूड Environment क्रिएट किया जाए, कैसे हम एक स्मार्ट सोल्यूशन बना सकते हैं जो फूड रिलेटेड इशूज़ हैं उसके बारे में।
India के बारे में फेमस है कि India में जब विदेशी टूरिस्ट आते हैं स्पेसिफिकली दिल्ली में, तो दिल्ली बेली कहा जाता है उसको, कि लोगों की पेट में गड़बड़ हो जाती है इतना ज़्यादा जो खाना की क्वालिटी के चक्कर में, रोड साइड वेंडर्स जो खाना बेचते हैं उसमें प्रॉब्लम होती है, उनको आदत नहीं होती उन चीज़ों की। तो ऐसी चीज़ें जो India की थोड़ी इमेज के लिए ख़राब हैं उनको भी ठीक करना इसका काम है। और ऑब्वियसली जो नॉर्मल पॉपुलेशन है उसकी भी हेल्थ का इशू इस पर रहता है। मैंने एग्जाम्पल के तौर पे बोला दिल्ली बेली का इशू, उसी तरह से कोशिश की गई किस तरह एक बिहेवियरल चेंज बनाया जाए फूड सेफ्टी की तरफ, हाइजीन की तरफ, न्यूट्रिशन की तरफ। अगर रख रखाव अच्छा होगा, हाइजीन अच्छी होगी और जो स्ट्रीट साइड वेंडर्स हैं या रेस्टोरेंट्स हैं वो एक, एक क्वालिटी को फॉलो करेंगे तो वो चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी। तो वो क्या तरीके हो सकते हैं, इसलिए चैलेंज स्थापित किया गया था। इसके अलावा ट्रांसपोर्ट फॉर ऑल चैलेंज भी है जो कि Indian Institute of Transportation Development Policy के साथ कोलेबरेट किया गया है। क्यों? इसमें कोशिश की गई है कि कैसे पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बढ़ावा दिया जाए, कैसे उसको और ज़्यादा इनोवेटिव बनाया जाए, उसको कैसे डेवलप किया जाए स्टार्टअप, ताकि जो प्रॉब्लम्स अभी पब्लिक ट्रांसपोर्ट में है, अगर हम मेट्रो सिटीज़ की बात करें जहाँ मेट्रोज रन कर रही हैं, वहाँ मेट्रोज तक पहुँचने में समस्या है, टाइमिंग का इशू है, ऑफिस एक साथ बंद होते हैं। तो ये एक एम करता है जहाँ डिजिटल सॉल्यूशन बनाया जाए ताकि लोगों को safe, affordable, comfortable, reliable service दी जाए। अगर कोई महिला भी है तो उसको कोई टेंशन ना हो, जो ट्रांजिट रूट हैं, बसेस हैं, वो मेट्रो तक जा पाएँ, या फिर जो बाइकिंग की सुविधाएं हैं, वॉकिंग, मोटराइज ट्रांसपोर्ट, इन और यहाँ तक कि जो बस ऑपरेटर के मार्जिन्स हैं उनको लेके जो भी जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं, इन सब पे फोकस किया गया। और I T D P असल में एक एन जी ओ है, सॉरी एन जी ओ है और नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो काम करती है इसके ऊपर कि भाई कैसे हम एक इन सिस्टम्स को डेवलप करें, राइट। तो ये हो गई बात। अब पॉइंट है कि इसका सिग्निफिकेंस क्या, क्यों ये अभी चैलेंजेस किए जा रहे हैं। अभी जो कोविड आया है तो ट्रांसपोर्टेशन बंद हो गई है, राइट। तो यहाँ एक ऑप्शन है कि अगर हम डिजिटल इनोवेशन चैलेंज करें, बता सकें किस तरह डिजिटल चीज़ों का इस्तेमाल करके हम अपने ट्रांसपोर्टेशन को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं, कैसे सपोर्ट क्रिएट कर सकते हैं सिटीज़ के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कर सकते हैं। तो ये सिटी और स्टार्टअप्स को मौका देगा कैसे हम डिजिटली ट्रांसफॉर्म कर सकें अर्बन मोबिलिटी को। अब डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन कैसे होगा आप ही सोचिए। अगर आप ऊबर या ओला की बात करें, या फिर आप टैक्सी फॉर श्योर की बात करें, या फिर आज आप इसे डिजिटल पेमेंट्स करते हैं, पहले लाइनें बहुत लंबी लगा करती थी, टिकटें अब खुद रिचार्ज की जा सकती हैं। ये कुछ तरीके हैं डिजिटल सॉल्यूशंस के। इस तरह के एग्जाम्पल्स और बढ़ाए जा सकें, ये इसका चैलेंज का उद्देश्य है, राइट। इसके बाद बात आती है कोविड वैक्सीन को लेके। एक H G C O nineteen vaccine develop की गई है जो कि डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी ने अप्रूवल दिया है इसको हाल में कि इसमें एडिशनल फंडिंग दी जाएगी इसकी क्लिनिकल स्टडीज़ के लिए। तो ये पहली India की M R N A based COVID nineteen vaccine है। M R N A based COVID vaccine की के बारे में हम डिटेल में भी पढ़ेंगे। असल में इसे डेवलप कौन कर रहा है? इसे डेवलप कर रहे हैं जेनोवा बायो फार्मास्यूटिकल्स और इसको फंड किया जा रहा है मिशन कोविड सुरक्षा के अंतर्गत। तो याद रखिए India की पहली M R N A based COVID nineteen vaccine है। ऑलरेडी यूएस में शायद Pfizer is a M R N A based COVID nineteen vaccine. तो इस किसके साथ कोलेबरेट कर रही है इसमें बॉडी है? तो जेनोवा एक जो हमारी कंपनी है बायोफार्मास्यूटिकल्स, ये कोलेबरेट कर रही है H D T biotech corporation जो यूएसए की कंपनी है उसके साथ। तो वैक्सीन का नाम है H G C O nineteen. तो ये M R N A vaccine है। M R N A vaccine असल में क्या होती है देखते हैं पहले। देखिए, जब कोरोना होता है तो कोरोना वायरस जब बॉडी के अंदर आता है तो वो जब किसी भी सेल को अगर वो इन्फेक्ट करता है तो उसके अंदर स्पाइक्स बना देता है, कीले निकल आती हैं कुछ कुछ, ठीक है। तो वो बॉडी फिर आपकी आइडेंटिफाई करती है, अच्छा ये खतरनाक है, इसके ऊपर अटैक करती है वो, राइट। तो ये बेसिक स्ट्रक्चर है। लेकिन कोरोना बहुत तेज़ी से फैलता है सेल्स के अंदर और आपकी ऑटो इम्यून सिस्टम को ख़राब कर देता है। तो सीधी सीधी बात यह है कि M R N A vaccine है क्या। पहली बात, एम आर एन ए क्या होता है, नॉर्मली क्या होता है, इसे कहते हैं messenger R N A, right, M four messenger होता है। जब भी आपके सेल को या आपकी बॉडी को कुछ क्रिएट करना होता है, कोई डीएनए कुछ बना रहा है, कुछ भी कर रहा है, तो उसको एक मैसेज चाहिए होता है कि भाई हम काम कैसे करें, तो उसके लिए वो एक प्रोटीन क्रिएट करता है, ठीक है। तो वो जो प्रोटीन बनाएगा, वो जो उस कार्य के लिए, उस प्रोटीन को बनाने के लिए उसको पता तो होना चाहिए ना कि भाई आपको ये बनाना है, ठीक है। तो वो जो उसका स्ट्रक्चर होता है कि उस सेल को, आपके बॉडी के सेल को कोई चीज़ क्रिएट करनी है, कोई प्रोटीन प्रोटीन बनाना है किसी काम की पूर्ति के लिए, तो उस प्रोटीन को बनाने का जो स्ट्रक्चर होता है, जो मैसेज होता है, वो इस आरएनए के थ्रू प्रोवाइड किया जाता है, विच इज़ एमआरएनए। तो अब डॉक्टर्स ने, फार्मास्यूटिकल कंपनीज ने एक तरीका ढूंढा जिसके थ्रू एमआरएनए वैक्सीन बनाई जाएगी, यानी ये जब आपकी बॉडी में बताए में डाली जाएगी तो उसके साथ जो बॉडी के सेल तक जब ये पहुंचेगी, इसका जो मटेरियल है, तो आपके सेल को वो एमआरएनए प्रोवाइड करेगा, जिससे वो स्पाइक प्रोटीन बनाएगा। जो मैंने कहा ना, कोरोना वायरस जब बॉडी में एंटर करता है तो स्पाइक्स बनाता है, जैसे जूतों की स्पाइक्स होती हैं, नोक कीलें निकली होती हैं, वैसे कीलें बनाने का ये बोलेगा कि भाई कीलें बनाओ। कीलें बना, जैसे ही बनेंगी आपकी सेल के अंदर कीलें, तो जो आपका इम्यून सिस्टम है उसको लगेगा अरे भाई ये तो कुछ खतरनाक सी चीज़ है, तो उसके लिए इम्यूनिटी क्रिएट कर देगा, ठीक है। जैसे आपकी बॉडी में पहुंचेगी तो इससे स्पाइक का पता लगता है, उसको लगेगा अच्छा कुछ खतरनाक आ रहा है, तो इम्यूनिटी क्रिएट कर देगा। उससे होगा क्या कि जब आपकी बॉडी पे असल में कोरोना वायरस का अटैक होगा तो उसको पहले से बॉडी को पता होगा अच्छा स्पाइक मतलब कोरोना वायरस, स्पाइक मतलब इस तरह का वायरस, और इसके इलाज के लिए हमें कौन से प्रोटीन जनरेट करने हैं, कैसी इम्यूनिटी डेवलप करनी है, वो सब डेवलप कर पाएंगे। तो ये इसको फ़ायदा दे पाएगा कि भाई इंजेक्शन होते ही और वायरसेस पेनेट्रेट कर, करते ही जैसे ओरिजिनल कोरोना वायरस आपकी बॉडी में आएगा तो उससे पहले ही आपकी बॉडी की इम्यूनिटी तैयार हो चुकी होगी, क्योंकि एम आर एन ए बेस्ड जो ये वैक्सीन होगी ये पहले ही ऐसी इम्यूनिटी डेवलप कर पाएगा। इसके अलावा जो बाकी वैक्सीन है वो एक थोड़ी सी और डिफरेंट कॉन्सेप्ट पे काम करती है। जब हम वैक्सीन के बारे में पढ़ेंगे तो उस पर डिस्कस करेंगे। अभी N R M R N A की ये जो वैक्सीन है इसका एडवांटेज क्या है? इसका एडवांटेज है कि लोगों को वायरस जो है लैब में ग्रो नहीं करना पड़ता। मतलब नॉर्मली क्या होता है, जैसे अपने हेपेटाइटिस हो गया, टेटनस हो गया, इनके इंजेक्शन दिए जाते हैं तो हमें पता होता है कि हमारे अंदर कुछ वायरस भेजे जाते हैं, तो उसके खिलाफ कुछ डिल्यूटेड वायरस भेजे जाते हैं, थोड़े से कमज़ोर वायरस भेजे जाते हैं, जिनके खिलाफ बॉडी इम्यूनिटी डेवलप करके फिर उनको मार देती है। लेकिन यहाँ पर उसके लिए पहले इनको वो कमज़ोर वायरस लैब में डेवलप करना पड़ता है। एम आर एन ए बेस्ड जो सेटअप है यहाँ ऐसा कुछ डेवलप नहीं करना और सीधा वैक्सीन दी जाती है। तो ये बात हो गई इस वैक्सीन की। आगे बात करते हैं Indian national internet exchange of India के बारे में, जहां हाल ही में जो यहाँ के सेक्रेटरी है मिनिस्ट्री के, मीटी के, उन्होंने national internet exchange of India को इनिशिएटिव्स में लॉन्च किया, जिसमें I P six, I P V six expert panel शुरू किया गया, I P गुरु। ये जितने लोग हैं, जितनी कंपनीज हैं, जितने स्ट्रक्चर्स हैं जो कि I P V four से I P V six पे माइग्रेट कर रहे हैं, उनको सर्विसेज फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाएगा। I P V six, I P V four क्या होता है? I P मतलब क्या होता है? इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस। जो आपका कंप्यूटर, मोबाइल डिवाइस या कुछ भी है उसका एक एड्रेस होता है, जैसे पोस्टमैन का एड्रेस होता है आपके घर का, वैसे इंटरनेट प्रोवाइडर को आपका एक I P address चाहिए होता है ताकि आपको वो इंटरनेट सर्विसेज प्रोवाइड करा पाए। हर डिवाइस जो आप होल्ड करते हैं उसका एक I P address होता है। तो जब ये पहले इसका शुरू हुआ तो I P V four start हुआ था एक टाइम में, लेकिन I P V four के साथ प्रॉब्लम ये थी कि केवल चार से पाँच बिलियन ही इसमें I P addresses बनाए गए थे और लोगों को लगा था कि पाँच बिलियन एड्रेस तो बहुत हो गए, चार बिलियन, इतने लोग तो कभी होंगे नहीं। अभी हमें पता लगा कि भाई साहब ऐसा तो कुछ नहीं है। I P जो आपने देखा होगा थर्टी थर्टी टू बिट आप देखते होंगे कंप्यूटर में कभी कभी लिखता आता होगा सिक्सटी फोर बिट। तो ये India में normally I P V four setup start किया जाता था, जो कि थर्टी टू बिट एक सेटअप था जिसके अंदर एक लिमिटेड अमाउंट में ही आप एड्रेसेस क्रिएट कर सकते हैं। तो अब उम्मीद अब वो ऑलमोस्ट एड्रेसेस खत्म होने वाले हैं। तो फिर उसके बाद जब अभी ख़त्म होने वाले हैं तो पहले लोगों को पता लग गया था एक्सपर्ट्स को कि ये ख़त्म हो जाएंगे, तो उन्होंने I P V six में माइग्रेशन स्टार्ट कर दी थी। तो अब India में धीरे धीरे स्टार्ट हो रहा है ये। तो इससे इसमें अनलिमिटेड, मतलब इसमें शायद बहुत ज़्यादा ही एड्रेस मिलेंगे, इतने ज़्यादा अपग्रेडेबल हैं कि शायद ही हम अपने जीवन काल में से ख़त्म कर पाएँ, दो तीन जनरेशन तक ये एड्रेस ख़त्म नहीं होंगे। तो ये छोटी छोटी ऐसी बात है। तो कौन किसका एफर्ट है ये? D O T, M I T Y और इंडस्ट्री तीनों मिलकर काम कर रहे हैं। क्यों? आपको पता लग गया होगा कि अगर हम I P four में ही लटके रह गए तो उसमें I P address तो खत्म हो चुके हैं ऑलमोस्ट, तो आगे जाके नया आपको कोई डिवाइस लेना है तो काम कैसे करेगा? तो इसलिए I P V six में हमें मूव करना ज़्यादा ज़रूरी है। और जो हमारी इंडस्ट्री है, जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो जो उसके साथ कंपैटिबल होना चाहिए। तो इसीलिए जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशन वगैरह में जो किताबें चलती हैं, जो स्ट्रक्चर्स पढ़ाए जाते हैं, वो सारे I P V four वाले पढ़ाए जाते हैं India में, क्योंकि उन्हें अपग्रेड नहीं किया गया था। तो ये ये एक निक्सी अकेडमी बनाई गई है जिसका काम है जो टेक्निकल नॉन टेक्निकल लोग हैं उनको I P V six के बारे में पढ़ाना, उनको जानकारी देना कि भाई कि कैसे आप काम कर सकते हैं, उनको अपग्रेडेशन देना, सर्टिफिकेट कोर्स करवाना ताकि वो आगे जाके और अपनी जॉब्स को अपग्रेड कर पाएँ, आगे और स्किल सेट बढ़ा पाएँ, अपस्किल हो पाएँ। तो निक्सी ने डेवलप किया I P six index portal internet community के लिए, जहां बताया जाए कि एडॉप्शन रेट India में कितनी है, कितने लोग I P six पे माइग्रेट कर रहे हैं, कैसे दुनिया में लोग माइग्रेट कर रहे हैं, ताकि India के एडॉप्शन रेट के साथ कंपेयर किया जा सके और और ज़्यादा प्रोत्साहन दिया जा सके वेब एडॉप्शन को, चाहे वो I P six में हो, I P six, I P V six का ट्रैफिक जब होगा, जब सारे लोग मूव कर जाएंगे तो क्या समस्याएं आ सकती हैं, उन सबके ऊपर काम करना। तो जब इतनी बातें करी ही तो ये भी देख लेते हैं national internet exchange of India है क्या। असल में ये एक not for profit organisation है जिसको कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह के तहत बनाया गया था। ये सेटअप बनाया गया था I S Ps के द्वारा, जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स हैं उनके द्वारा, ताकि जो डोमेस्टिक टैरिफ है, जो कीमतें हैं देश की, उसके बारे में काम किया जा सके। तो ये दो हज़ार तीन से काम कर रही है इंटरनेट इंफ्रास्ट्रक्चर और सिटीजन ऑफ India के बीच में बताना उनको कि भाई कैसे एक्सचेंज डेवलप किया जा रहा है, क्या सेटअप है, जो अलग अलग डोमेन है India में, जैसे डॉट इन रजिस्ट्री की बात हो गई, कैसे उसको ऑपरेशन किया जाएगा। डॉट इन मतलब आपने देखा होगा G O V dot in India में कोई भी गवर्नमेंट वेबसाइट होगी तो आप खोलेंगे, आप देखेंगे, और अमेरिका की डॉट कॉम हुआ करती थी, उस तरह अलग अलग देशों की dot co dot U K, U एक यूनाइटेड किंगडम का है, तो India की डॉट इन डोमेन है, तो उसको मैनेज करना हो गया। और I R N N जो मैनेज करती है इंटरनेट प्रोटोकॉल India का, आई पी वी फोर हो या आई पी वी सिक्स हो। तो I hope आपको समझ आ रहा हूँ मैं किस बात में बात कर रहा हूँ कि आई पी वी सिक्स क्या है, और जो ये बॉडी बनाई गई थी इसका भी काम है कि इसमें इसमें काम करना, सिटीजन्स को अवेयर बनाना कि क्या क्या डोमेन स्ट्रक्चर है, कैसे इसको फॉलो किया जा सके। लेकिन जो आई पी वी सिक्स पे मूवमेंट है क्यों इंपॉर्टेंट है ये भी आपको पता लग गई होगी। आगे बात करते हैं रेगुलेशन रिव्यू अथॉरिटी 2.0 के बारे में, जो कि आरबीआई ने सेटअप किया गया है। ये क्या करेगी भाई, आरबी आरबीआई ढेर सारे सर्कुलर्स निकालती है, सेटअप्स निकालती है, तो इन सभी जो इनके रेगुलेटरी प्रिस्क्रिप्शंस होते हैं कि भाई ये करिए वो करिए, तो इसको कोई तो होना चाहिए चेक करेगी भाई कितना कितने लेवल पे जो ये रिकमेंडेशन, ये जो प्रिस्क्रिप्शन आरबीआई निकाल रही है, जो भी ये सेटअप कर रही है रेगुलेशंस आरबीआई, वो कैसे हैं, उनमें उनको क्या इंप्रूवमेंट की गुंजाइश है, कैसे उनको सिंप्लीफाई किया जा सकता है, कैसे उनको और अच्छे से इंप्लीमेंट किया जा सकता है। तो उसके लिए इन्होंने एक regulation review authority 2.0 create की है, जिसमें कि एम राजेश्वर राव को इसका डेप्यूटी गवर्नर बनाया गया है, और ये एक साल के लिए इसकी अथॉरिटी होगी। और ये क्या करेगी, वही वही जो मैंने आपको बताया, streamlining, increasing the effectiveness of several procedures, जो प्रोसीजर्स आरबीआई फॉलो करती है उनको कैसे और ज़्यादा इफेक्टिव बनाया जा सके, कैसे और ज़्यादा ईजी बनाया जा सके कि भाई सर्कुलर ढेर सारे हर हफ्ते ना निकले, और कैसे सर्कुलर आसानी के साथ इंप्लीमेंट किए जा सकें। ये काम है इस रिव्यू का अथॉरिटी का। चलिए देखते हैं आपको कितने सही तरीके से चीज़ें समझ आई। I T C N program launched by National Institute of Urban Affairs. State of World Population Report 2021 was launched by FAO, Food and Agriculture Organization. National Startup Advisory Council was chaired by Ministry for Commerce and Industry. National Internet Exchange of India was set up by pairing of ISPs by routing the domestic traffic to US and abroad. Tanzania is a country in East Africa within the African Great Lakes region. कितने आपके आंसर सही होते हैं, कितने गलत होते हैं, मुझे ज़रूर बताइए। तो आज के लिए इतना ही। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much and have a nice day.